आज हम बात करने वाले हैं मूलांक से आप अपना भविश्य फल देख सकते हैं जिन लोगों को आपकी कुंडली के बारे में जानकारी नहीं है आपको अपना डेटो बर्थ नहीं पता है केवल आपको आपके जनम की तारिक पता है तो उसके माध्यम से भी आप अपना 2024 का राशिफल कैसे जाने हैं आज हम इसी वीडियो के साथ बात करेंगे तो जो रहेगा साल 2024 में मूलांक से अपना भविश्य फल दे मूलांक एक जिन व्यक्तियों का जनम एक तारिक को हुआ है या जिनके जनम का जोड एक आता है एक तारिक, दस तारिक उनका मूलांक एक होता है यानि कि जो जनम की तारिक है उसको टोटल करने पर अगर एक मूलांक आता है तो उनका भविश्य फल साल 2024 में कैसर है जिन लोगों का जनम मूलांक एक में होता है उनके स्वामी सूर्य महराज होते आपके अंदर स्वाभी मान का गुण होता है साल 2024 में आपको किसी भी बात को लेकर अपनी इगो पर नहीं लेनी है कोई भी बात नहीं तो आपके अपने कैरियर में चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा अगर आपने इस वर्ष अपनी इगो को बड़ा माना तो आप बहुत कुछ गवा बैठेंगे आर्थिक रूप से आप लंबे समय से जिस अफसर की तलाश कर रहेते परतिक्षा कर रहेते वह आपको मिल जाएगा इस साल आपको जितना लाब चाहिए उसके हिसाब से आपको जाद ही महनत करनी पड़ेगे जितना परिश्रम आपका होगा उतना ही जादे आपको लाब मिलेगा अपने लक्षे के निकट पहुँचेंगे और आर्थिक रूप से उन्नत होगे आपको पैसे की भागदोरी में जितना व्यस्त रहेंगे या व्यस्त नहीं होना है उतना आपको अपनी सेहत को अभी नजर अंदाज नहीं करना है ऐसा करने से कुछ समय के लिए धन तो आएगा लेकिन सेहत विगर जाएगी इसलिए अपनी सेहत का पूर्ण रूप से ध्यान रखें मानसिक तनाव और डिप्रेसन इस वर्ष आपको परेशान कर सकता है काम का प्रेशर आपके उपर अधिक रहेगा लेकिन बिना वजे का प्रेशर अपने उपर ना ले उससे बचे अन्यता आपको समस्या हो सकती कि आपके स्वास्ते में अपने तनाव को दूर करने के लिए ध्यान जरूर करें। इस वर्ष आपके शादी के योग बन रहे हैं, इसलिए अगर आप को आपके रिस्ते की बात आगे बढ़ सकती हैं। और किसी से प्रेम करते हैं, तो आप प्रेम में वस्त रहेंगे। और विवा की बात भी कर सकते हैं। पारवारिक मुद्दे आपको इस वर्ष परेशानी में डाल सकते हैं, इन पर अपना ध्यान जरूर दे।